दोस्तों पिछले कुछ महीनों में आपने चीता के बारे में काफी कुछ सुना होगा लेकिन अगर UPSC आप से statement में सवाल पूछ ले कि चीता और तेंदुआ में अंतर क्या होता है तो शायद आप भी सवाल गलत कर लें क्योंकि आम लोग अमोमन चीता तेंदुआ या पैंथर में फर्क नहीं कर पाते हैं देखिए चीते और तेंदुए में सबसे बड़ा अंतर उसके चेहरे से किया जाता है चीते के मुह पर एक घुमाओधार धारी होती है जो उसकी आँखों से लेकर जबड़े के पिछले हिस से तक जाती है इसके अलावा चीते के पूरे शरीर पर गोल गोल चिते होते हैं जबकि तेंदुए के शरीर पर चितों का आकार निर्धारित नहीं होता दोनों की आवाज में भी काफी अंतर है तेंदुए की आवाज दाहार जैसी होती है जबकि चीता दाहारता नहीं है च फुले या छोटी घासवाले मैदानों में रहते हैं जबकि तेंदुआ घने जंगलों से लेकर अर्ध शुश्क मैदानों में मिलता है।